तो है गाइस, कैसे आप? आशा करता हूं दोस्तों बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज बात करेंगे 15 अप्रैल के current affairs के बारे में दोस्तों, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। तो बात करेंगे पहला जो क्वेश्चन है, विश्व च विश्व चगास रोग दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? विश्व चगास चगास रोग दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? ये चौदह अप्रैल को मनाया जाता है। ये क्या मनाया जाता है? चौदह अप्रैल को दोस्तों मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। ये विश्व चगास रोग दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? चौदह अप्रैल को मनाया जाता है। चौदह अप्रैल को क्या किया जाता है दोस्तों? इसको मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है दोस्तों यहाँ से दोस्तों, ठीक है। तो आप लोग इसको ध्यान से देखिए, ध्यान से लिखिए दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास? और दोस्तों जो नेक्स्ट क्वेश्चन है करा कि अंबेडकर जयंती कम दो हज़ार बाईस वाला दोस्तों चौदह अप्रैल को मनाया गया दोस्तों, चौदह अप्रैल को मनाया गया। और चौदह अप्रैल को दोस्तों जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती मनाया गया है दोस्तों, तो ये पूछ लेगा आपके एग्जाम में कि कौन सा संस्करण मनाया गया था, यानी कि कौवा जयंती, यानी कि कितने जयंती की जयंती मनाया गया दोस्तों, तो ये एक सौ इकतीस दोस्तों मनाया गया था दोस्तों, ठीक है। इकतीस, एक सौ इकतीसवां जयंती इनको मनाया गया था दोस्तों। और इन्हें और इन्हें दोस्तों भीमराव अंबेडकर को दोस्तों भारतीय संविधान का पिता भी कहा जाता है दोस्तों। किसके कहा जाता है? तो भारतीय भारतीय संविधान का पिता भी कहा जाता है दोस्तों। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, भारतीय संविधान का संविधान का संविधान का पिता भी कहा जाता है दोस्तों। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। का पिता भी कहा जाता है दोस्तों। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछ लिया जाता है हर एक एग्जाम में दोस्तों। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जयंती चौदह अप्रैल को मनाया गया और ये भारतीय और ये एक सौ इकतीसवां संस्करण मनाया गया था और भारतीय संविधान का पिता भी इन्हें कहा जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों जो कि बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों current affairs और जीके जीएस से दोस्तों हो जाता है, कह रहा है कि प्रतिष्ठित रेकजाविक ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता, किसने जीता है दोस्तों? ये तो आर प्रज्ञानंद, आर प्रज्ञानंद ने इन्हें जीता है दोस्तों, ठीक है। और उसके बारे में बात करें दोस्तों, इसकी जो टूर्नामेंट है दोस्तों, इसका जो ग्रैंड मास्टर दोस्तों बनाया गया था वो बहुत सबसे कम उम्र वाले जो ग्रैंड मास्टर बने थे दोस्तों, कौन बने थे? तो अभिमन्यु मिश्रा सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बने हैं, अभिमन्यु अभिमन्यु, ठीक है दोस्तों। तो अभि अभिमन्यु सबसे कम उम्र कम उम्र के जो हैं बने हैं। कितना उम्र इनका था? तो बारह साल, बारह साल, बारह साल और कितना था? चार महीना था दोस्तों, बारह साल चार महीना था दोस्तों, मंथ था दोस्तों, ठीक है। ये कम उम्र के ग्रैंड मास्टर दोस्तों बनाए गए थे दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है, आपके आने वाले एग्जाम के लिए दोस्तों, आप इसे रट लीजिए। पहला क्वेश्चन था जो हमारा पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारे स्क्रीन पर दिया गया था वो कौन था? तो कोई रोग के बारे में था, यानी चगास, चगास रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो चौदह अप्रैल को मनाया गया दोस्तों। पहली बार वो कब मनाया गया था? तो 15April 2020 में मनाया गया था दोस्तों वो पहली बार। और दूसरा क्वेश्चन दोस्तों हमारे पास था कि भीमराव अंबेडकर जयंती कब मनाया जाता है? तो दोस्तों भीमराव अंबेडकर जयंती चौदह अप्रैल को मनाया गया था और ये एक सौ एक सौ इकतीसवां संस्करण उनका मनाया गया था दोस्तों। और उन्हें भारतीय संविधान का क्या किया जाता है? पिता भी कहा जाता है दोस्तों।
और दूसरा क्वेश्चन हमारा था, और दूसरा क्वेश्चन है कि आ, दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रतिष्ठित रोग जाविक ओपन शतरंज टूर्नामेंट कौन जीता है? तो आर प्रज्ञानंद ने जीता है दोस्तों। और जो सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर जो हैं अभिमन्यु जी हैं, अभिमन्यु मिश्रा हैं, सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बने हैं, जिनका उम्र था 12 साल 4 महीने का था दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आपको डिटेल में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें दोस्तों, ये क्वेश्चन हर एक क्वेश्चन को दोस्तों कॉपी में नोट जरूर कीजिएगा। और आज का current affairs का दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के प्रमुख नियुक्त किसे किया गया है? तो इकबाल सिंह लालापुर, इकबाल सिंह लालपुरा को दोस्तों नियुक्त किया गया राष्ट्रीय अल्प अल्पसंख्यक का मुख्य प्रमुख नियुक्त किया गया दोस्तों। और ये इनका पिक्चर है जिससे आप इनको देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, ये भी क्वेश्चन क्या है vvi दोस्तों, तो इसको भी आप कॉपी में नोट कीजिए दोस्तों। हर एक क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसा हर एक current affairs दोस्तों आपसे मिस ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, और ये क्वेश्चन दोस्तों आज के बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किसने किया? प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किसने किया दोस्तों? तो इसका जो उद्घाटन है दोस्तों यानी 14 अप्रैल 2022 को प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किसने किया? तो प्रधानमंत्री मोदी ने, नरेंद्र मोदी जी ने किया है दोस्तों। और लगे हाथ एक और क्वेश्चन आपको बता दे रहा हूं दोस्तों, जो कि कल अभी हम current affairs में बता चुके हैं, जो कि कल का न्यूज़ था, क्या था? तो लता लता दीनानाथ पुरस्कार नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है, जो कि ये गायिका से संबंधित है, जो कि गायिका में जो अच्छा फील्ड में जो कार्य करता है उसी के लिए लता दीनानाथ, पूरा लिख दे रहा हूँ दोस्तों, दीनानाथ दीनानाथ मंगेशकर मंगेशकर पुरस्कार नरेंद्र मोदी पीएम जी को दिया गया दोस्तों, ठीक है। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था दोस्तों और आज का भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये भी क्वेश्चन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि ये संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया दोस्तों? हाल ही में जो यूपीएससी के जो आ, जो अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं दोस्तों, वो किसे नियुक्त किया गया? तो डॉक्टर मनोज सोनी को, डॉक्टर मनोज सोनी को दोस्तों यूपीएससी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, जो कि और ये इनका पिक यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि डॉक्टर मनोज सोनी जी का ये पिक्चर है, मनोज सोनी, ताकि पिक, पिक्चर से भी ज़्यादा लोगों को याद रहता है दोस्तों, इसलिए मैं पिक्चर के साथ लाया ताकि आपको किसी भी दिक्कत समस्या परेशान ना हो दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, और ये दोस्तों स्पोर्ट्स से रिलेटेड दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करें कि दस हज़ार रन बनाने वाले दस हज़ार रन बनाने वाले दूसरे भारतीय, दूसरे दूसरे दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपके कमिंग एग्जाम के लिए दोस्तों, तो इस क्वेश्चन को जरूर नोट कीजिए और जरूर याद कीजिए दोस्तों, अभी मैं आपको याद करा दूंगा। तो दस हज़ार रन बनाने वाले दूसरे भारतीय कौन बन गए? तो रोहित शर्मा। रोहित शर्मा ने दस हज़ार रन बनाने वाले दूसरे भारतीय क्रिकेटर बन गए दोस्तों, ठीक है, पूरे करने वाले दोस्तों ये दस हज़ार रन बनाने वाले दोस्तों रोहित शर्मा जी को देख सकते हैं अभी आप, ठीक है, रोहित शर्मा जी को देख सकते हैं, रोहित शर्मा जी को, ठीक है दोस्तों, जो कि दस हज़ार दोस्तों रन बना चुके हैं दोस्तों, ये भारत के दूसरे व्यक्ति क्रिकेटर बन जाएंगे दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं दोस्तों कि कुष्ठ रोग के कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया किसको? उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज दोस्तों ये त्यौहार से रिलेटेड है दोस्तों, ठीक है, त्यौहार से रिलेटेड है तो, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कह रहे कि 14 अप्रैल को मनाए जाने वाले त्यौहार बैसाखी मनाया गया दोस्तों, बी बीसू मनाया गया, बीसू और ओलानी और बिहू मनाया गया दोस्तों। तो इन सारे के बारे में बात करेंगे कौन कहाँ मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इस पर बात करते हैं कि जो बैसाखी है दोस्तों, जो बैसाखी मनाया गया, बैसाखी जो मनाया गया दोस्तों, बैसाखी वो कहाँ मनाया गया? तो बैसाखी दोस्तों आपके पंजाब और हरियाणा मनाया गया बैसाखी, पंजाब, पंजाब और कहाँ पर हरियाणा में दोस्तों कौन मनाया गया? तो बैसाखी को मनाया गया दोस्तों। और बात करें बीपू, बिहू की बात करें, बिहू, बीपू, बीपू, बीसू की बात करें दोस्तों, बीसू है, बीसू की बात करें तो बीसू दोस्तों कहाँ पर मनाया गया? तो बीसू केरल और कर्नाटक में, केरल और कहाँ पर कर्नाटक में दोस्तों ये मनाया गया बीसू। और बात करें बिहू दोस्तों, तो बिहू दोस्तों हमारा असम मनाया गया, तो कहाँ पर मनाया गया? तो दोस्तों असम मनाया गया दोस्तों। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए दोस्तों, तो आप इसको कॉपी में नोट कीजिए दोस्तों और ध्यान से इसको देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, और ऐसा ही ये त्यौहार मनाया जाता है जो कि आपको स्क्रीन पर देख रहा है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ये और ये क्वेश्चन दोस्तों आपके स्पोर्ट्स से रिलेटेड बहुत धांसू क्वेश्चन करा कि एफ आई एच जूनियर महिला हॉकी विश्व कप 2022 किसने जीता है दोस्तों, और किसको हरा करके जीता है और कहाँ इसका ये आयोजित किया गया दोस्तों, सारे चीज़ों के बारे में बात करेंगे दोस्तों। कह रहे कि एफ आई एच जूनियर महिला हॉकी विश्व कप 2022 किसने जीता है? तो दोस्तों नीदरलैंड ने जीता है, नीदरलैंड ने जीता है दोस्तों। और किसको हरा करके जीता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसको हरा करके जीता है? तो जर्मेनियम को, जर्मनी, जर्मनी को दोस्तों ये हरा करके नीदरलैंड ने एफ आई एच महिला हॉकी विश्व कप जीता है दोस्तों, ठीक है। अब बात करें जो तेईस वाला जो संस्करण होने वाला है दोस्तों 2023 में तो ये भी हो, हो, होगा। तो दो हज़ार तेईस में दो, दोस्तों जो होगा उसका दसवां संस्करण होगा, दसवां संस्करण, दसवां संस्करण यानी कि दसवां बार खेला जाएगा दोस्तों। और ये कहाँ पर होगा, ये जो दो हज़ार तेईस वाला होगा दोस्तों चिली में खेला जाएगा। कहाँ पर दोस्तों, तो चिली में, चिली में दोस्तों सॉरी चिली में खेला जाएगा दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ से पाँच से छः क्वेश्चन आपको बना कर मैं दे, दे दिया दोस्तों। तो आप लोग इस क्वेश्चन को दोस्तों क्या करिए, अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और ध्यान से इसको देखते रहिएगा दोस्तों, ताकि ये क्वेश्चन आपसे मिस ना हो। और दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आपके आने वाले एग्जाम के लिए दोस्तों। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये सारे क्वेश्चन उनमें आएगा दोस्तों। यहाँ से पाँच से छः क्वेश्चन में अभी मैं आपको बना के दे दिया हूँ कि एफ आई एच जो महिला जो हॉकी विश्व कप दोस्तों जो खेला गया इसमें कौन जीता है, तो नीदरलैंड। किसको हरा करके, जर्मनी को। दो हज़ार तेईस वाला कहाँ होने वाला है, तो चिली में, चिली में। और कौआ दस ए, मतलब कि संस्करण क्या है, तो दसवां संस्करण। दोस्तों बहुत क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ऐसा क्वेश्चन दोस्तों आपके हर चैनल पर नहीं मिल पाएगा, तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें साथ साथ, ताकि ऐसा हर एक इंपॉर्टेंट और दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप तक पहुंच पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, और ये भी क्वेश्चन दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि कह रहा है कि डिजिटल परिवर्तन को बढ़ाने के लिए, डिजिटल परिवर्तन दोस्तों आप देख रहे हैं कि इस समय महंगाई कितना बढ़ा है, कहते हैं डिजिटल परिवर्तन को बढ़ाने के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ साझेदारी किया कौन, तो B P C L. B P C L, B P C L का जो तो, फुल फॉर्म भी आपसे पूछ लिया जाएगा, तो बी पी सी एल का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ठीक है इंडिया पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड इसका फुल फॉर्म हो जाता है। अपने कॉपी में नोट कीजिए, इंडिया पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड इसका फुल फॉर्म हो जाता है। अभी इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपका एम यू साइन किया गया, एम यू साइन किया गया किसके साथ, B P, B P C L के साथ, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के साथ ये किया गया, साझेदारी किया है एक एम you sign. Next question करें कि 2022 में वैश्विक व्यापार वृद्धि का अनुमान घटा करके कितना कर दिया, तीन परसेंट कर दिया गया दोस्तों। ये डब्ल्यू टी ओ के अनुसार विश्व व्यापार संगठन, विश्व व्यापार संगठन के अनुसार डब्ल्यू टी ओ के अनुसार 2022 से वैश्विक व्यापार जो वृद्धि है दोस्तों अनुमान से घटा करके तीस परसेंट सॉरी तीन परसेंट कर दिया गया दोस्तों। और आने वाले 2023 में दोस्तों व्यापारिक व्यापार, व्यापारिक व्यापार का मात्रा जो है तीन पॉइंट चार परसेंट अनुमान के अनुसार बढ़ जाएगा दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
दोस्तों मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ूँ। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें दोस्तों, ताकि ऐसा हर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे पहुँचते रहे। और उन अपने फ्रेंड्स के पास भी अपने इस वीडियो को सेंड कीजिए, शेयर कीजिए, लिंक को शेयर कीजिए, ताकि वो भी ऐसा हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों वो भी पढ़ पाए। अपने आ, हर उन ग्रुप में भी शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं तो बात करते हैं दोस्तों, जो पहला क्वेश्चन मैंने आपको बताया था वो पहला क्वेश्चन क्या था। तो पहला क्वेश्चन था दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपको क्या बताया था दोस्तों, हर एक क्वेश्चन को दोस्तों क्या कर दे रहा हूँ मैं, रिपीट कर दे रहा हूँ ताकि आपको किसी भी दिक्कत परेशानी ना हो दोस्तों, ठीक है ना। नहीं तो दिक्कत हो जाता है लड़कों को कि अब रिविजन कराए दोस्तों, तो आप यहाँ पर याद कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत समस्या परेशानी नहीं होगा। पहला क्वेश्चन था कि चगास, चगास रोग दिवस, चगास दोस्तों रोग दिवस मैं शॉर्टकट में लिखूंगा बिकॉज हम लोग ये रिविजन करें। तो चगास जो रोग दिवस है दोस्तों 14 अप्रैल को मनाया गया, 14 अप्रैल, अप्रैल को दोस्तों, सॉरी यहाँ पर अप्रैल, अप्रैल को, 14 अप्रैल को दोस्तों। अब था भीमराव अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर जयंती दोस्तों 14 अप्रैल को मनाया जाता है। इन्हें भारतीय संविधान का पिता भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन तो जो दोस्तों जो था हमारा, जो कि प्रतिष्ठित रोग जावनिक ओपन शतरंज टूर्नामेंट में जीता था, जो कौन थे? आर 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 प्रज्ञानंद जी थे, आर प्रज्ञानंद जी थे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा दोस्तों, ऐसे ही हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वीडियो पाने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दे दोस्तों, ताकि ऐसा हर एक इंपॉर्टेंट वीडियो मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।